हाय एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ chicken momos की रेसिपी। ये बहुत ही टेस्टी, मॉइस्ट और जूसी बनेगा, मार्केट स्टाइल में बनाएँगे हम इसे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। चलिए सबसे पहले बना लेते हैं मोमोज़ के लिए डो। इसके लिए दो कप मैदा में वन टीस्पून सॉल्ट ऐड करें, टू टीस्पून ऑयल ऐड कर दें, रिफाइंड ऑयल मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ। और इसे अच्छे से कर ले मिक्स। और मिक्स करने के बाद इसमें पानी ऐड करें और थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कीजिए, एक बार में पूरा मत ऐड कर दीजिएगा वरना बहुत गीला गीला सा बन जाएगा। और इसका हम सॉफ्ट डो तैयार करेंगे, ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं और ज़्यादा हार्ड भी नहीं। देखिए डो का टेक्सचर बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए, नॉर्मल सा। अब इसमें तेल डाल के थोड़ी सी कर ले इसकी मालिश। और मालिश करने के बाद यानी इसे हल्का सा तेल लगाने के बाद इसमें एयर टाइट कंटेनर में इसे डाल दें और फ्रीज़ में रख दें। नेक्स्ट मैं यहाँ पे मोमोज़ की फिलिंग तैयार करूँगी, तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है 250 ग्राम चिकन कीमा। माइंस चिकन अगर आप नहीं ले रहे हैं तो आप बोनलेस चिकन को ग्राइंड कर लीजिए। स्मॉल साइज़ अनियन को फाइन चॉप करके ऐड कर दे। कोरिएंडर स्टेम्स ऐड कर दे चॉप करके। Fine chop green chilli add कर दे। ग्रीन चिली यहाँ पे कम ही ऐड कीजिएगा क्योंकि इसकी चटनी बहुत तीखी होती है। और यहाँ पे टू टीस्पून मैंने यहाँ पे फाइन चॉप करके गार्लिक ऐड किया है। गार्लिक की क्वांटिटी आप कम कर सकते हैं। और one teaspoon chop ginger add किया है। Half teaspoon white pepper powder add कर दे। वन टीस्पून सॉल्ट ऐड कर दे। ऐड कर दे वन टीस्पून सोया सॉस। अब इसमें ऐड कर दे वन टीस्पून बटर और इसे कर ले अच्छे से मिक्स। इसमें ना बटर ज़रूर ऐड कीजिएगा क्योंकि इससे जो मोमोज़ है ना वो ज़्यादा सॉफ्ट बनता है। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे भी साइड रख दे और दो काम हमारा हो गया है ना, डो भी बन गया और चिकन का जो मिक्सचर है वो भी रेडी हो गया। तो अब नेक्स्ट हम इसकी चटनी बना लेंगे। तो इसके लिए एक वेसल में पानी ऐड कर दे और गैस का फ्लेम कर दे ऑन। और चार टमाटर मैंने यहाँ पे ऐड किया है कट लगा के। और यहाँ पे मैंने कश्मीरी रेड चिली जो होती है ना, ड्राई वाला जो तीखा नहीं होता वो ऐड किया है, इसलिए यहाँ पे मैंने क्वांटिटी ज़्यादा रखा है। अगर आप तीखी वाली यूज़ करेंगे तो कम ऐड कीजिएगा। और पाँच मिनट के बाद इसे स्ट्रेन कर ले, फिर ठंडा कर ले और उसके बाद इसको पील ऑफ कर ले इसके छिलकों को। और इसे जब ठंडा हो जाए ना जब ये, तब इसे ग्राइंड कर ले। इसे ना पाँच मिनट से ज़्यादा कुक नहीं कीजिएगा। ये अच्छे से हो गया ग्राइंड। अब नेक्स्ट गैस का फ्लेम ऑन कर ले और एक पैन में ऐड कर दे टू टीस्पून ऑयल। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तब इसमें ऐड कर दे one and half teaspoon garlic chop करके और वन टीस्पून जिंजर चॉप करके। गार्लिक और जिंजर की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मुझे गार्लिक की क्वांटिटी ज़्यादा अच्छी लगती है इस चटनी में, इसलिए मैंने ज़्यादा डाला है। और जो मैंने पेस्ट बनाया था ना वो यहाँ पे ऐड कर रही हूँ। मीडियम फ्लेम पे कुक कीजिएगा। और यहाँ पे half tea spoon vinegar add कर दीजिए और half teaspoon soya sauce. Soya sauce ज़्यादा मत ऐड कीजिएगा। और इसे कर लिया अच्छे से मिक्स। इसमें डालें वन टीस्पून शुगर।
वन टीस्पून से थोड़ा कम सॉल्ट ऐड कर दे और इसे तीन से चार मिनट ही पकाइएगा, उससे ज़्यादा कुक नहीं कीजिएगा। ओवर कुक करने से ये ज़्यादा थिक हो जाएगा। और देखिए जब इसमें ऑयल सेपरेट होना स्टार्ट ही होगा ना, तभी गैस का फ्लेम ऑफ़ कर दे और ठंडा होने दे। ठंडा होने के बाद ये थिक हो गया है, अब इसे एक कंटेनर में डाल दे और नेक्स्ट चलिए बनाते हैं मोमोज़। इस डो को हम अभी और सॉफ्ट करेंगे, मसल मसल के इसे सॉफ्ट कर लीजिए। हमें छोटी छोटी लोई बनानी है तो इसके लिए ना इसे पार्ट में डिवाइड कर ले। इसे लंबा करके पतला सा बेल के मतलब हाथ से और उसके बाद कट कर सकते हैं। उसके बाद आप लोई बना सकते हैं या फिर डायरेक्ट छोटा छोटा लोई बना ले और इसे मैदे में डस्ट कर ले और छोटी छोटी पतली वाली पूड़ी बना ले। साइड में पतला रखिएगा, बीच में थोड़ा सा मोटा रहेगा। जितना भी लोई है ना, सबको सेम मेथड से बेल ले। तो अब चलिए मोमोज़ में स्टफिंग भरते हैं। तो इसके लिए चिकन मिक्सचर को सेंटर में हम ऐड कर देंगे और साइड में पानी लगा देंगे और इसे एक साइड में प्लेट्स बनाते जाएँगे। मतलब एक के ऊपर एक प्लेट्स बनाएँगे स्मॉल स्मॉल सा, और एक साइड प्लेट्स बनाएँगे और एक साइड जो थोड़ा सा बच जाएगा ना तो उसे बस दबा के मिक्स मिला लेंगे इसमें। सेम ऐसे ही करना है, मिक्सचर डालना है सेंटर में और पानी लगा देना है एजेस में, साइड साइड में, और फिर उसके बाद प्लेट्स बनाते जाना है स्मॉल स्मॉल। उसके बाद जो साइड में थोड़ा सा बच जाएगा उसे मिला लेंगे। तो इसी प्रोसेस से सारे मोमोज़ को बना ले और उसके बाद हम इसे स्टीम करेंगे। इसे स्टीम करने के लिए मैं कोई स्पेशल स्टीमर का यूज़ नहीं कर रही हूँ। एक नॉर्मल सा वेसल में पानी ऐड कर लिया है, इसे बॉईल कर लिया और फिर मीडियम फ्लेम में एक नॉर्मल सा स्ट्रेनर तो सबके घर में होता है जिसमें हम वेजेस को स्ट्रेन करते हैं, तो उसमें ना ग्रीस कर ले ऑयल ऑयल ज़रूर ग्रीस कीजिएगा वरना हमारी जो मोमोज़ हैं वो चिपक जाएँगे। और इसमें मोमोज़ ऐड कर दे और हाँ इसे थोड़ा सा मतलब हटा हटा के थोड़ा सा गैप दे के रखिएगा। उसके बाद इसे ढक के कुक कर लीजिए थर्टी मिनट तक मीडियम फ्लेम पे। उसके बाद टेस्टी सा मोमोज़ रेडी है खाने के लिए, बिल्कुल तैयार। गर्मा गर्म सर्व कीजिए टेस्टी चटनी के साथ जो हमने बनाया है अभी। और मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो please like share and subscribe कर दीजिएगा। Thank you for watching my video.